नमस्कार दोस्तों, जो जन्मा है उसकी मृत्यू तो तय है, लेकिन क्या आपको पता है कि मृत्यू से पहले हमें कई संकेट मिलते हैं, तो चलिए, आज मैं आपको बताऊंगा मृत्यू के कुछ ऐसे संकेट जो यदि आपको दिखे तो आपको सावधान हो जाना चाहिए सबसे पहला संकेट, इनसान के सरीर में साथ चक्र होते हैं, पुराणों की माननेता के अनुसार मृत्यू की सबसे पहली आहट नाभी में होती है, नाभी चक्र को तूटने में काफी लंबा समय लगता है, इस चक्र के तूटने के साथ ही मृत्यू के दिन नस्दीक आने लग मृत्यू से पहले इंसान के हाथ की रेखाए बहुत ही दुंदली दिखाई देने लगती है यह इतनी दुंदली हो जाती है कि इन्हें देख पाना भी मुश्किल हो जाता है तीसरा संकेत स्वपन सास्तर के अनुसार किसी भी मृत्य पूरवज को सपने में देखना असूब माना जाता है जब इंसान की मृत्यू नज़दीक आती है तो उसे एसास होने लगता है कि कई आत्माए उसके आसपास पठक रही है अरे इतना ही नहीं बलकि उसे सपने में मृ पुराण के अनुसार बृत्यू के करीब आने पर इंसान को अपने साथ बैटा हुआ व्यक्ति भी नजर नहीं आता उसे यम के दूत नजर आने लगते हैं जिन्हें देखकर इंसान डर जाता है पांचवा संकेत किसी रोक, नसा और चिंता की वज़ा से इंसानी सरीर के अंदर स्थीत, सभीस नायू और नाडिया कमजोर होने लगती है बृत्यू से पहले इंसान के सामने बार बार अंधेरा चाने लगता है यदि किसी इंसान को लगातार दो सप्ता से अधिक ऐसी समस्या है तो तुरन उसे इसका सही इलाज करवाना चाहिए छठा संकेत मृत्यू से एक महने पहले इंसान को अपनी परचाई अलग दिखने लगती है और कई बार परचाई का सर ही नहीं दिखाई देता साथवा संकेत मृत्यू से पहले इंसान के सरीर से एक अजीब सी दुरगन दाने लगती है जिसे मृत्यू गंद भी कहा जाता है ऐसी दुरगन कई दिनों तक बिमारी को टालने की वज़े से आने लगती है क्योंकि तब हमारा सरीर अंदर से मरने लगता है यह गंद किसी मुर्दे में से आने वाली दुर्गन की तरह होती है कई बार मौच से पहले इंसान को सिसे में अपनी जगा किसी और का चेहरा दिखाई देने का ब्रह्म होता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इंसान की मृत्यू से पहले इंसान की आखे दीरे दीरे कमजोर होने लगती है नौवा संकेत यदि कोई व्यक्ति, चान, सूरिय और आग की रोसनी को नहीं देख पा रहा है तो इसका मतलब है उसकी मृत्यू नजदीक है दस्वा संकेत, पानी में या फिर सिसे में अपनी परचाई न देख पाना या फिर उसमें अजिब परचाई दिखना भी मृत के संकेतों में से एक है ऐसा व्यक्ति मात्रा 6 मा तक ही जिवित रह सकता है ग्यारवा संकेत यदि कोई व्यक्ति दाहिनी नासिका से सांस ले रहा है तो यह भी मौत का संकेत है ऐसे में व्यक्ति की मौत तीन साल के अंदर हो जाती है हाला कि ऐसा जुकाम की स्थिति में भी हो सकता है लेकिन यह सर्दी जुकाम की स्थिती को छोड़ कर बताया गया है बारवा संकेत जदी इनसान के मल, मुत्र, वीरिय और छीक एक साथ गिरते है तो यह भी उसकी मृत्यू का संकेत है ऐसा व्यक्ति केवल एक साल तक ही जिवित रह सकता है तेरवा संकेत यदि इनसान के नेत्रों के कुने का रंग काला और निला हो जाता है तो यह भी मृत्यू का संकेत माना जाता है ऐसा व्यक्ति सिर्फ छे मैने तक ही जिवित रहता है चौदवा संकेत सरीर का पीला और सफित पढ़ जाना एवं सबकुछ लाल नजराना मृत्यू की दस्तक मानी जाती है ऐसे इनसान की मौत छे मैने के अंदर हो जाती है पंदर्वा संकेत यदि इनसान को नीले और पीले रंग गलत दिखे या फिर कड़वे और खटे रसो का स्वाद अजीब लगे तो समझ जाओ उस इनसान की मृत्यू नजदीक है यदि किसी इनसान की आखे नाग और जीब पथर जैसे बार बार दबद हो जाए तो इसे मौत का संकेत माना जाता है ऐसे इनसान की मृत्यू करीब छे मत्रे के बितर हो जाती है सत्तरवा संकेत यदि किसी इंसान की जीव फूल जाए तो माना जाता है कि उस इंसान की मृत्यू करीट छे मैने के बितर हो जाएगी इंसान के दातों से मवाद निकलना भी मौत का संकेत माना जाता है अठारवा संकेत यदि कोई इंसान बिमार है और उसके पेट पर सावले, लाल, नीले या हल्दी कलर की लाइन देखने को मिले तो इसका मतलब यह है कि उस व्यक्ति के मृत्यू करीब आ चुकी है उन्नीसवा संकेत यदि किसी इंसान के बाल खिचने पर वो असानी से तूट जाए और उसे दर्द भी न हो तो इसका मतलब यह है कि उस इंसान की मृत्यू कभी भी हो सकती है बीसवा संकेत यदि किसी इंसान का सरीर किसी भी वीमारी के बिना एक ही महीने में मोटे से पतला या फिर पतले से मोटा हो जाए तो समझ जाओ कि उस इंसान की मृत्यू करीब है 21 संकेत किसी भी इंसान को मरने से 3-4 दिन पहले ऐसा लगता है कि उसके आसपास कोई है इतना ही नहीं बलकि उस इंसान को अपने आसपास पुरुवजो के होने का एहसास बार बार होता है 22 वा संकेत यदि इनसान अपनी नाक की नौक को नहीं देख पा रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि उस इनसान की मृत्यू नस्दीक है 23. यदि किसी इनसान के आसपास नीले रंग की मख्या अधिक समय तक रहे या फिर उस इनसान को नीले रंग की मख्या चारों और से गेर ले तो समझ जाए कि उसका जीवनकाल समाप हो चुका है 24. गर से निकलते ही यदि किसी इनसान के पीछे कुट्टा उसे काटने के लिए भागे तो यह अच्छी बात नहीं है यदि किसी इनसान के साथ चार दिन से अधिक ऐसा होता है तो उस इनसान को सावधान हो जाना चाहिए क्योंकि यह मौत की दस्तक है 25. यदि एक सब्दा तक किसी इनसान का बाया हाथ फड़कता है तो समझ जाए कि मौत नजदीक है ऐसी परिस्थिति में मौत किसी भी कारण से हो सकती है यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जय स्री राम